दोस्तों, अगर आपने भी CCS University से अपना कोई भी course like UG, PG, diploma, certificate course complete कर लिया है और अब आप चाहते हैं अपनी Degree आप ऑनलाइन अप्लाई करके घर बैठे मंगाना, तो कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और क्या-क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, कैसे अप्लाई करना है, ए टू जेड जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, CCS University के अंदर जिन स्टूडेंट ने 2021 तक अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया है वो यहाँ पे ऑनलाइन Degree के लिए अप्लाई कर सकता है और फिर विद इन 15 डेज के अंदर अपनी Degree घर बैठे हुए रिसीव कर सकता है। तो कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे हम CCS University की मेन वेबसाइट सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद देखिए हम वेबसाइट पर जाते हैं। अब हमें यहाँ पे जाना होता है स्टूडेंट सेक्शन के ऑप्शन में, इसमें जाना है स्टूडेंट हेल्प डेस्क के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही हम देखिए नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे, जो कि रहेगा हमारा एक न्यू पोर्टल रहेगा, जहाँ से आप मार्कशीट, ट्रांसक्रिप्ट या फिर मार्कशीट अंदर करेक्शन करा सकते हैं, डुप्लीकेट मार्कशीट अप्लाई कर सकते हैं या फिर Degree के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये पोर्टल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जो कि है हमारा A S P L web dot in. तो आप देखिए इस पोर्टल पर जाने के बाद देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ से आप मार्कशीट, ट्रांसक्रिप्ट, स्टूडेंट पोर्टल मिल जाएगा, जहाँ से आप मार्कशीट में करेक्शन करा सकते हैं, डुप्लीकेट मार्कशीट अप्लाई कर सकते हैं। साथ में ऑप्शन मिलता है Degree के लिए अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है और राइट साइड ऑप्शन मिलता है आपको यूनिवर्सिटी पोर्टल लॉगिन। साथ में स्क्रॉल करते हैं देखिए आपको महत्वपूर्ण दिशा निर्देश मिल जाते हैं, इसमें देखिए मेंशन किया गया है अगर आप इस पोर्टल से कोई भी सर्विस अप्लाई करते हैं, लाइक मार्कशीट के अंदर करेक्शन कराते हैं, डुप्लीकेट मार्कशीट मंगाते हैं या फिर Degree का अप्लाई करते हैं, तो अगर आपको अर्जेंट चाहिए उसके लिए आपको दो सौ रुपये का आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होता है। और आपका जो सर्टिफिकेट है, जो भी आपका डुप्लीकेट मार्कशीट है या जो भी करेक्शन कर जाते हैं, वो विद इन सेवन डेज के अंदर आपका कंप्लीट हो जाएगा और डाक के थ्रू आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। अदरवाइज आपका जो मैक्सिमम टाइम लेता है फिफ्टीन डेज के अंदर आपका कंप्लीट प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। और साथ में जाकर Degree के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको फिफ्टीन डेज का वेट करना होता है। फिफ्टीन डेज में आपकी Degree आपके एड्रेस पर सेंड कर दी जाती है। साथ ही देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए, यानी आप मार्कशीट अंदर करेक्शन करना चाहते हैं उसके लिए अलग से ऑप्शन मिल जाएगा, ट्रांसक्रिप्ट अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए अलग से ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम Degree के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो Degree के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं अप्लाई करते वक्त। आपके पास फाइनल ईयर की मार्कशीट होनी चाहिए, उसको आपको अपलोड करना है। साथ में एक आईडी प्रूफ अपलोड करना है जिसमें आप आधार कार्ड अपलोड कीजिएगा। साथ में ऑप्शन मिलता है देखिए आपको यहाँ पे अगर आप मेडिकल स्टूडेंट हैं तो आपको अपना इंटर्नशिप का यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होता है। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं Degree के लिए कि Degree के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, हमारा सेकंड ऑप्शन आता है जो कि है Degree स्टूडेंट पोर्टल, जहाँ पे पहला ऑप्शन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर Degree और सेकंड ऑप्शन मिलता है स्टूडेंट लॉगिन पोर्टल। तो हमें इस पहले ऑप्शन में क्लिक कर लेना है न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर Degree. इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे, जहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है new registration for degree till 2021, यानी जिस स्टूडेंट ने CCS University से 2021 तक पास आउट हो चुके हैं वो यहाँ पे Degree के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 22 और 23 का अभी ऑप्शन नहीं है Degree के लिए, आप ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते हैं अभी।
तो 21 तक जो स्टूडेंट पास आउट हो चुके हैं वो अपने यहाँ पे Degree के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जिसके लिए सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होता है। इसमें सबसे पहले आपको फिल करना है, अपने यहाँ पे नेम फिल कर लेना है, फादर्स नेम फिल कर लेना है, मदर्स नेम फिल कर देना है, अपना रोल नंबर फिल कर लेना है। तो रोल नंबर आपका अल्फ़ाबेट के साथ आता है, तो आपको अपना अल्फ़ाबेट के साथ अपना रोल नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है, अपना एनरोलमेंट नंबर फिल कर लेना है अल्फ़ाबेट के साथ ही। साथ में आपको स्टूडेंट का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल कर लेना है जो कि वर्किंग होना चाहिए। साथ में आपका जो यहाँ पे कोर्स है, कोर्स का नेम सेलेक्ट कर लेना है, आप किसके लिए Degree apply कर रहे हैं, B A, B com, B S C, M S C, M A, जो भी आपका कोर्स का नेम है आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। साथ में आपको मिलता है यहाँ पे सब्जेक्ट का। तो देखिए दोस्तों, जो भी आप यहाँ पे कोर्स सेलेक्ट करेंगे उसको आपने किस सब्जेक्ट से आपने स्टडी किया है, तो यहाँ पे आपने अगर मान लीजिए बी ए किया है, बी ए हिस्ट्री से किया है, बी ए बी अपने हिंदी से किया है, इंग्लिश से किया है, उस सब्जेक्ट का नेम आपको फिल कर लेना है। मान लीजिए आप यहाँ पे एम कॉम के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए एम कॉम के लिए आप यहाँ पे कॉमर्स का सब्जेक्ट को यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई सब्जेक्ट नहीं मिल रहा है, मान लीजिए एम ए है, एम ए आपने हिंदी से किया है, हिस्ट्री से किया है, इंग्लिश से किया है, जो भी सब्जेक्ट है आपको यहाँ पे फिल कर लेना है उसका नेम। इसके बाद डिवीजन सेलेक्ट कर लेनी है, उस कोर्स के अंदर आपकी डिवीजन क्या है, ये पास होने के बाद फर्स्ट, सेकंड या थर्ड, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है, यानी उसको सेलेक्ट कर लेना है। साथ में नेम ऑफ कॉलेज, आपको अपना जो कॉलेज का नेम है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। साथ में उसमें मिलता है आपको यहाँ पे जो आपका कोर्स है वो आपने रेगुलर किया है, प्राइवेट किया है, वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। साथ में उसमें मिलता है देखिए ईयर टिल 2021, यानी आपका जो यहाँ पे ईयर कौन सा है, जो पासिंग ईयर क्या है आपका, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। 2021 का तक आपको यहाँ पे ईयर अवेलेबल होंगे, यानी 2021 तक जो पास आउट स्टूडेंट है वो यहाँ पे Degree के लिए अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पे आपको एंटर कर लेना है किस ईयर में आपने अपना कोर्स कंप्लीट किया है। साथ में टिप्पणी यानी कमेंट, कमेंट में आपको कुछ भी यहाँ कमेंट कर देना है। आपको Degree अर्जेंट चाहिए, क्या चाहिए, मतलब कुछ भी एक कमेंट आपको यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ पे फिल करना ज़रूरी है, आप तभी नेक्स्ट स्टेप पे आप आगे आएंगे। साथ में उसमें मिलता है यहाँ पे स्टूडेंट ईमेल एड्रेस, तो स्टूडेंट को अपना ईमेल एड्रेस यहाँ फिल कर देना है। पासवर्ड एक कंफर्म कर लेना है, अच्छा सा पासवर्ड यानी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। साथ में उसमें मिलता है कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, तो यहाँ पे देखिए जो एड्रेस है आपका यहाँ पे, आपको यहाँ पे राइट एड्रेस फिल कर देना है, क्योंकि इसी एड्रेस पर आपकी जो Degree है वो सेंड की जाएगी बाई पोस्ट। तो आपको एड्रेस के अंदर अपना फुल एड्रेस फिल कर देना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेना है आपको अपना, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है आपको अपना यहाँ पे, और पिन कोड यहाँ पे आपको अपना फिल कर लेना है, जो भी आपका एरिया है जहाँ पे आप अपनी Degree बनाना मंगाना चाहते हैं बाई पोस्ट। साथ में राइट कैप्चा फिल कर लेना है, यानी थ्री प्लस थ्री हम यहाँ पे सिक्स कर लेते हैं, और फिर सबमिट उसमें क्लिक करते हैं। क्लिक करते देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे।
नेक्स्ट स्टेप में देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर हमें शो कर जाएगा, जिसको हमें नोट डाउन कर लेना है। यही हमारा रिक्वेस्ट नंबर भी होता है। अब हमें यहाँ पे अपलोड करने होते हैं अपने डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट में सबसे पहले हमें अपलोड करना है अपने मार्कशीट। तो जितने ईयर की आपकी मार्कशीट है, तीन ईयर की, चार ईयर की, दो ईयर की मार्कशीट आपको यहाँ पे अपलोड कर लेनी है। यानी जो मार्कशीट है आपकी उनको कंबाइन आपको एक फ़ाइल बनानी है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में आपकी फ़ाइल होनी चाहिए। साइज़ आपको रखना है मैक्सिमम पाँच सौ के बी तक।
तो यहाँ पे आपको सबसे पहले फाइल अपलोड करनी है आल फाइल मार्कशीट, जो कि हमारे यहाँ पे अपलोड नहीं है। साथ में दूसरी जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो आधार कार्ड अपलोड करना है। फॉर्मेट हमारा पीडीएफ रहेगा, मैक्सिमम साइज हमें 500 के भी रखना है। अगर आप मेडिकल स्टूडेंट है तो आपको इंटर्नशिप की जो फाइल है उसको अपलोड यहाँ कर पे साथ में करना है। अगर आप मेडिकल स्टूडेंट नहीं है तो आपको थर्ड डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो जल्दी से हम पहला डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेते हैं जो कि हमारी रहेगी आल मार्कशीट, जो कि कंबाइंड फाइल हमें एक पीडीएफ फॉर्मेट में बनानी है, उसको यहाँ पे हम अपलोड कर लेते हैं। चूज फाइल ऑप्शन क्लिक करके हम फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद अपलोड के फाइल के ऑप्शन क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए जो हमारी फाइल है वो यहाँ पे अपलोड हो गई है। और देखिए नीचे ऑप्शन मिलता है डाउनलोड अटैचमेंट ऑफ मार्कशीट, इस ऑप्शन में क्लिक करके जो आपने फाइल अपलोड करी है वो आप चेक कर सकते हैं कि आपने राइट फाइल अपलोड की है या नहीं की है। इसके बाद देखिए हम बैक आते हैं और यहाँ पे अपलोड कर लेते हैं अपना Aadhaar card. Choose file option click करते हैं। क्लिक करने के बाद अपना आधार कार्ड उसमें सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर अपलोड आधार के उसमें क्लिक करते हैं। तो देखिए हमारा आधार कार्ड भी यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब देखिए डॉक्यूमेंट हमारे यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। अब देखिए दोस्तों अगर यहाँ पे नोट दिया गया है आप जो डॉक्यूमेंट अपलोड करें हैं आप एक बार चेक कर लीजिएगा डॉक्यूमेंट सारे सही हैं तभी आप नेक्स्ट कीजिएगा, अदरवाइज आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते फाइनल सबमिट होने के बाद। तो यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट हमने अपलोड कर दिए हैं, साथ में अब हम क्लिक करना है फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे। फाइनल सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करते हैं देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा, स्टूडेंट का नेम शो करेगा, साथ में देखिए आपको यहाँ पे डिग्री एप्लीकेशन स्टेटस शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले स्टेप था हमारा रजिस्ट्रेशन का, जो हमने यहाँ पे अप्लाइड सक्सेसफुली हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया, जो कि स्टेटस में हमारा कंप्लीट शो कर रहा है। सेकंड स्टेप है हमारा यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट, जिसमें हमने सेकंड स्टेप में अपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं सक्सेसफुली, साथ में स्टेटस हमारा यहाँ पे कंप्लीट शो कर रहा है। थर्ड स्टेप है हमारा यहाँ पे प्रिंट फॉर्म, जिसमें यहाँ पे देखिए स्टेटस तो हमारा कंप्लीट शो कर रहा है और देखिए वेब लिंक के ऑप्शन में हमें ऑप्शन मिल रहा है क्लिक here to print. तो यहाँ पे हमें क्लिक here to print के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो हमारा फाइनल प्रिंट है स्टूडेंट डिटेल के साथ यहाँ पे शो हो जाएगा, जिसमें रिक्वेस्ट टाइप जो हमारी हमने डिग्री के लिए अप्लाई किया है टिल 2021, साथ में रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा, स्टूडेंट की सारी डिटेल रहेगी, उसमें एड्रेस डिटेल मेंशन होगी, ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, सारी डिटेल्स में आपको मेंशन होगी। तो इसका आपको प्रिंट आउट निकाल के अपने पास सेव रख लेना है।
अब देखिए दोस्तों साथ में ही यहाँ पे आपको करंट स्टेटस शो करेगा, जिसमें देखिए डॉक्यूमेंट हमारे अपलोड हो चुके हैं और जो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, रिक्वेस्ट अंडर प्रोसेस शो करेगी। तो यहाँ पे हमने डिग्री के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर दिया है। ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद अब आपको अपना स्टेटस चेक कैसे चेक करना है कि स्टेटस क्या है आपका डिग्री का। तो इसके लिए देखिए हम बैक आते हैं और यहाँ पे जगह ऑप्शन मिलता है आपको स्टेटस का, इस ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए जो आपका स्टेटस है वो शो कर जाएगा। अभी हमने डिग्री के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है तो यहाँ पे शो कर रहा है डॉक्यूमेंट हमने अपलोड कर दिए हैं, साथ में रजिस्ट्रेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है और जो रिक्वेस्ट है हमारी अंडर प्रोसेस है, यानी हमारी डिग्री की रिक्वेस्ट यहाँ पे अंडर प्रोसेस यहाँ पे अभी स्टेटस में शो कर रही है। तो देखिए दोस्तों ये लॉगिन करने के बाद आप स्टेटस चेक कर सकते हैं अपनी डिग्री का। अगर आप यहाँ से लॉग आउट हो जाते हैं इस पोर्टल से तो आपको स्टेटस कैसे चेक करना है। तो देखिए हम मेन डैशबोर्ड पे आ चुके हैं पोर्टल के।
तो यहाँ पे देखिए हमें टॉप हेडर के ऑप्शन में यहाँ पे home, search status, how to apply, get login detail option मिलता है, तो हमें यहाँ पे क्लिक कर लेना है सर्च टू स्टेटस। इस ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए आप जो अपने स्टेटस सर्च कर सकते हैं वो Degree के लिए अलग से कर सकते हैं, मार्कशीट और ट्रांसक्रिप्ट के लिए अलग से कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे Degree के लिए स्टेटस सर्च करना है। इसमें हमें फिल करना है अपना रिक्वेस्ट या मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे देखिए जो रिक्वेस्ट नंबर होता है वो रजिस्ट्रेशन नंबर या आपका रिक्वेस्ट नंबर होता है, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है और सर्च के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारा स्टेटस हमारे सामने शो हो जाएगा। इसमें हमने किस रिक्वेस्ट के लिए अप्लाई किया है वो शो करेगा, रिक्वेस्ट नंबर शो करेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा, जो दोनों आपके सेम रहते हैं। साथ में रोल नंबर शो करेगा आपका, एनरोलमेंट नंबर शो करेगा, ईयर किस ईयर में आपने अपना कोर्स कंप्लीट किया है, कौन सा कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया है यहाँ पे, और नेम क्या है आपका, मोबाइल नंबर क्या है आपका, अप्लाई डेट क्या है, स्टेटस शो करेगा। साथ में जो पे शो कर रहा है हमारा डॉक्यूमेंट अपलोडेड, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट और अंडर प्रोसेस, और रिमार्क हमारा पेंडिंग शो कर रहा है। जब आप इसको वन टू या टू डेज आप उसके बाद दोबारा से चेक करेंगे तो देखिए आपको शो करेगा स्टेटस कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे स्टेटस देखिए अब हमारा दो दिन बाद इस तरह से शो करने लगा है, रिक्वेस्ट रिसीव्ड और अंडर प्रोसेस, रिमार्क हमारा पेंडिंग है, यानी रिक्वेस्ट यूनिवर्सिटी को रिसीव हो चुकी है और जो हमारा Degree का प्रोसेस है वो अभी भी अंडर प्रोसेस शो कर रहा है। तो देखिए जो ये प्रोसेस आपका यहाँ पे चेंज होता रहता है, तो स्टेटस आपको चेक करते रहना है। लेकिन विद इन फिफ्टीन डेज के अंदर आपकी जो Degree है वो आपके एड्रेस पर सेंड कर दी जाएगी। अगर आपका राइट एड्रेस है जो आपने फिल किया है और जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस मेंशन है उसको चेक करने के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर वर्किंग में है तो वो आपको कॉल करेंगे, डाक द्वारा आपकी ये जो Degree है आपके घर पे सेंड की जाती है।
तो आप जब भी ऑनलाइन अप्लाई करें तो आप अपना राइट एड्रेस फिल करें ताकि डाक द्वारा जो आपकी Degree आनी है वो राइट एड्रेस पे आपको रिसीव हो सके विद इन फिफ्टी डेज के अंदर। तो I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे आपको अब Degree के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है, कैसे स्टेटस चेक करना है और Degree कब तक आपको रिसीव होगी, सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में शेयर कर दिया है। तो I hope दोस्तों आपको क्लियर है कि आपको कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। अगर कोई आपको कोई डाउट आ रहा है अभी भी तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, तो वहाँ पे मैं आपकी हेल्प कर दूंगा ताकि आप Degree के लिए ऑनलाइन अप्लाई ईजिली कर सकें। Thank you.